हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो आज मैं आपके सामने आया हूं एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर, और यह खुशखबरी है हरियाणा की रहने वाली 22 वर्षीय Manu Bhaker को लेकर। तो अभी आपने नाम सुन लिया होगा निश्चित तौर पर, क्योंकि Manu Bhaker ने, आपको मैंने बताया था कि दो दिन पहले जो पेरिस में ओलंपिक चल रहे हैं उन ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीता है। और आज Manu Bhaker ने एक ऐसा काम कर दिखाया जो आजाद भारत के इतिहास में आज तक किसी एथलीट ने नहीं किया है। एक ऐसा काम, एक ऐसी उपलब्धि, एक ऐसा कारनामा Manu Bhaker के नाम हो गया है जो आज तक किसी भी एथलीट ने आजाद भारत में नहीं किया है। और वो कारनामा है एक ही ओलंपिक खेल में दो पदक जीतने का। तो Manu Bhaker ने आज 10 मीटर एयर पिस्टल, जो कि उनका इवेंट था, उसके मिक्स्ड डबल में, उसके मिक्स्ड इवेंट में, जहां पर एक पुरुष खिलाड़ी और एक महिला खिलाड़ी साथ में खेलते हैं, अपने पार्टनर सरबजोत सिंह के साथ इस इवेंट का भी कांस्य पदक जीता है। और इस तरह से अब इस इवेंट में Paris Olympic 2024 में अब Manu Bhaker के नाम दो कांस्य पदक हो गए हैं और एक ही खेल में दो मेडल जीतने वाली वो पहली आजाद भारत की महिला हो गई हैं। बार बार आजाद भारत क्यों कह रहा हूं, एक बार इसको बताऊंगा, इसके बारे में आपसे चर्चा करूंगा। तो भाई सबसे पहले तो Manu Bhaker को बहुत बहुत बधाइयां, आप सबको बहुत बधाइयां। भारत के लिए यह बहुत बड़ी उपलब्धि है और इसके बारे में एक बार समझेंगे विस्तार से, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई अचीवमेंट प्राप्त करने का रास्ता आपके सामने भी है और उसके लिए आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा P2I batch, जिसमें प्रतिज्ञा बैच, जिसमें आपको अभी इकतीस तारीख तक सेल मिल जाएगी। इकतीस तारीख तक इसके दाम कम है। अगर आप एजे लाइव कोड लगाते हैं तो आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में यह मिल जाएगा। पॉलिटी में अमृत उपाध्याय सर के साथ यह बैच अब शुरू हो चुका है, तो आप इस बैच से जुड़िए, एजे लाइव कोड लगाइए, चौबीस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ जाइए। प्रतिज्ञा बैच है, यानी कि इसमें अगर आपका प्री क्वालिफाई होता है तो आपको आपकी पूरी फीस रिफंड कर दी जाएगी, आपके लिए बैच फ्री हो जाएगा। रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस करो समाधान, प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, अट्ठारह किताबें आपके घर पे। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो फुल रिफंड और साथ के साथ मेंस के लिए आपको दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ जो है वो एक तरह से निःशुल्क ही आपको मिलेगा, पूरी तरह से आपको कोई भी फीस उसके लिए नहीं देनी पड़ेगी। यह बात क्लियर है? तो भाई अब चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार समझते हैं कि यह पूरा मामला है क्या। तो Paris Olympics में आज क्या हुआ, ये जो Manu Bhaker ऑलरेडी एक पदक जीत चुकी थी, आपको मैंने बताया, एक 10 मीटर एयर पिस्टल का जो महिलाओं का जो इवेंट था, इसका जो महिलाओं का इवेंट था उसमें Manu Bhaker को ऑलरेडी एक कांस्य पदक मिल चुका था। आज क्या था, ये इनका फेवरेट इवेंट है 10 मीटर एयर पिस्टल, और इस 10 मीटर एयर पिस्टल में आज जो है एक मिक्स्ड इवेंट था, मिश्रित इवेंट जिसे हम कहते हैं, जहां पर दो दो लोगों की टीम जो है वो भागीदारी करती है। और इस मिश्रित इवेंट में भारत की ओर से कौन-कौन थे? Manu Bhaker थी और सरबजोत सिंह थे। ये दो भारतीय एथलीट जो हैं वो आज इसमें इन्होंने भागीदारी करी और इस पद, इस, इसमें भी इनको कांस्य पदक प्राप्त हुआ। दुनिया में तीसरा स्थान जो है वो इनको यहां पर भी प्राप्त हुआ। तो भारत के अब इस प्रतियोगिता में दो कांस्य पदक हो गए हैं। याद रखिएगा, मिक्स वगैरह में अगर किसी टीम को मेडल मिलता है तो वो एक ही गिना जाता है, दो नहीं गिने जाते। हालांकि दोनों को कांस्य पदक अलग-अलग मिलेगा, लेकिन देश के लिए, टीम के लिए एक ही कांस्य पदक माना जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज यह है, इसमें जो समझने वाली बात है, भाई सरबजोत सिंह की भी बहुत बड़ी उपलब्धि है, लेकिन साथ के साथ एक ऐतिहासिक और रिकॉर्ड तोड़ देने वाली उपलब्धि है Manu Bhaker की, जो कि भारत के लिए किसी एक ओलंपिक एडिशन में, किसी एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली पहली एथलीट बन गई हैं आजादी के बाद से। यह मैं आपको बता दूं, मैं बार-बार ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सन 1900 में, सन 1900 में भारत के एक एथलीट थे नॉर्मन प्रिचर्ड, इनको दो रजत पदक मिले थे। नॉर्मन प्रिचर्ड को दो रजत पदक मिले थे। ये एक भारतीय थे, एंग्लो इंडियन थे ये, क्योंकि याद रखिएगा उस समय भारत की टीम ओलंपिक में पार्टिसिपेट करती थी, लेकिन ये क्या था, क्योंकि उस समय ब्रिटिश इंडिया था, भारत जो है स्वतंत्र नहीं था, ब्रिटिश इंडिया था। तो आप समझ सकते हैं नॉर्मन प्रिचर्ड जो थे वो भारत के झंडे पर भागीदारी करने गए थे, लेकिन वास्तविकता में वो एक मतलब अंग्रेज व्यक्ति थे, वो एक एंग्लो इंडियन व्यक्ति थे। तो नॉर्मन प्रिचर्ड जो है उनको 200 मीटर स्प्रिंट और 200 मीटर बाधा दौड़ जो होती है, ठीक है, तो इन दो इवेंट में 200 मीटर की दौड़ और 200 मीटर की बाधा दौड़ जो होती है, हर्डल रेस, इन दो दोनों इवेंट में इनको रजत पदक मिला था। और ये जो है सन 1900 में इनको दो पदक मिले थे। तो अगर हम इनको इनको भी काउंट कर ले तो भाई 125 साल पहले किसी भारतीय एथलीट ने एक इवेंट में दो पदक जीते थे, एक ही एक ही एडिशन में। और अब जो है दो पदक जीतने वाली एक, एक ही इवेंट में Manu Bhaker जो है, अगर आप पूरा इतिहास उठा लें तो दूसरी भारतीय हो गई हैं, और आजाद भारत का इतिहास उठा लें तो पहली भारतीय हो गई हैं। साथ के साथ वो ओलंपिक खेलों में कुल मिला के दो मेडल जीतने वाली भी तीसरी भारतीय बन चुकी हैं। उनके पहले दो भारतीय ऐसे रहे हैं। अब मैं आजाद भारत की ही बात करूंगा, नॉर्मन प्रिचर्ड साहब की बात नहीं करूंगा। आजाद भारत में दो भारतीय अब तक ऐसे रहे हैं जिन्होंने ओलंपिक खेलों में दो मेडल जीते हैं। एक है पहलवान सुशील कुमार सुशील कुमार साहब ने दो बार ओलंपिक में मेडल जीते, 2008 और 2012 में। 2008 में जो बीजिंग ओलंपिक था उसमें इन्हें कांस्य मिला था, कांस्य पदक, और 2012 में जो लंदन ओलंपिक था वहां पर इनको रजत पदक मिला था। तो सुशील कुमार साहब को दो बार मेडल मिला है ओलंपिक में। और इनके अलावा पीवी सिंधु, भारत की शानदार जो बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, बहुत ही प्रसिद्ध पीवी सिंधु जो हैं, इनको भी ओलंपिक में दो बार पदक मिला है। 2016 में रियो डी जेनेरियो के जो ओलंपिक थे, ये वाला फाइनल मैंने देखा था जहां पर वो फाइनल में हार गई थी और इनको रजत पदक मिला था 2016 के रियो डी जेनेरियो में। और उसके बाद 2020 के टोक्यो ओलंपिक में, जो कि वास्तव में 2021 में हुआ था, उसमें इन्हें कांस्य पदक मिला। तो ये जो है, ये अब तक दो ऐसे एथलीट्स थे भारत की ओर से जिनको ओलंपिक में कुल मिला के किसी भी एडिशन में दो पदक, यानी एक से ज्यादा पदक मिले हैं, दो पदक मिले हैं। और अब इस सूची में Manu Bhaker का नाम भी शामिल हो गया है। जैसा कि आपको मैंने बताया कि अब इस सूची में एक नाम और जुड़ गया है, Manu Bhaker. और उनके नाम एक शानदार अद्भुत उपलब्धि जो है वो क्या है कि उनके दोनों पदक जो आए हैं वो 2024 में ही आए हैं। तो 2024 में वो 2024 का जो paris olympics है उसमें उन्हें कांस्य मिला है और paris olympics में ही उनको एक और कांस्य मिला है। तो दो अलग अलग इवेंट्स में उनको कांस्य पदक मिला है और इस तरह से Manu Bhaker इस एक बहुत ही बड़ी, बहुत ही शानदार इलीट लिस्ट में शामिल हो गई हैं। मैं पहले भी बता चुका हूं, केवल 22 वर्षीय हैं, बहुत लंबा, बहुत बड़ा एक करियर उनके आगे पड़ा है। धीरे धीरे अब एक बड़े स्तर पे मेडल जीतने का एक कॉन्फिडेंस अलग होता है। जब आप एक बड़े स्तर पे, बड़े स्केल पर, एक बड़े अवसर पे आप मेडल जीतते हो, उसका एक कॉन्फिडेंस, एक आत्मविश्वास अलग होता है। तो आने वाले दिनों में मुझे कोई संदेह नहीं है, आने वाले ओलंपिक में और बाकी चैंपियनशिप्स में भी Manu Bhaker शायद दुनिया की सर्वश्रेष्ठ निशानेबाज बन सकती हैं। ये शूटिंग में एक अलग तरह का सितारा, एक अलग तरह की चैंपियन के तौर पे ये उभर के सामने आ सकती हैं। इतिहास वो ऑलरेडी रच चुकी हैं। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। इसमें और भी कुछ होगा तो मैं निश्चित तौर पे आपको बताऊंगा, लेकिन जाते जाते आपको एक बार फिर से बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है, प्रतिज्ञा बैच, 31 तारीख तक सेल है, उस पर चौबीस नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा एजे लाइव कोड लगा के। प्रतिज्ञा बैच है, यानी कि अगर प्री क्वालिफाई कर लिया तो आपको आपकी पूरी फीस रिफंड हो जाएगी। आज ही जुड़िए, बिल्कुल भी देर मत कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.